दर घबराहट चिंता इसके वजह से तकलिव होना इसके बारे में आज बात्चीत करते हैं कभी सारे लोग बहुत सिंसीटी होते हैं छोड़ी बात के उपर एक तो उनको फट से आख में पानी आएंगा रोना जाएंगा दिल में धड़कन हाथ पर कापना घबराट हो जाना चिंताप क्या होंगा क्या नी मास पेशों में ऐसे खिचावट पैर में असा बिल्कुल पू कुछ बहुफ सारे उनको सिम्टम्स को दिखाई दे वे लोग पापी सेंसिटी उंको avanzc कुछ लोगों को पेनिक टक के वजह से यसा होता है कुछ लोगों को डिपरेशन के वजह से होता है कुछ लोगों को ऐसा कुछ रहता नहीं है कि कोई psychic quello safety illness है लोगों को जह संकी copy किसने कुछ बोला तो लगता है तो देखो टॉंट मार रहे। किसने कुछ बोला तो लगता है, कि देखो में कम जो रहें। ने की मेरी तरफ यह इनका इशारा है। या थोड़ी बात होगी तो चिड़ चिड़ हो जाएंगे फिर लोगों को दोश देंगे मुझे ही उन्होंने ऐसा बोला है मेरे देवर ने ऐसा बोला या मेरे देवर ने ऐसा बोला या मेरे दोस ने ऐसा बोला उनका इशारा मेरे तरफ ही था ऐसा उनको लगता है और उनको आपने खुद के बारे में एक ऐसी लो सेलफ एस्टिम रहती है कि मैं बहुत कम हूं मतलब मैं इतना अच्छा नहीं हूं और फिर वो लो सेले एस्थिम के कारण एक खुद की स्वोपर्तिमाज होए कम होने के कारण बहुत सेंसिटीवीटी है उसके कारण फिर थोड़ा भी समझ में नियारा क्या करूं और वह घर जाकर सो जाएंगे अब यह लोगों को हो सकता है कि एक पैनिक अटक डिपरेशन निया और कोई बीमारी है देखना बढ़ेंगा कि वह एक तो कोई शैरिक बीमारी तो नहीं है और सब पूरे इंविस्टिकेशन करने के बाद में एक बा कर लिया एक बार मालूमा कि नहीं है साइकोलाजिकल है तो साइकेट्रिस का सलाह लेके मेडिसिन्स हिपनोसिस साइकोथेरेपी काउंसिलिंग इससे यह ठीक हो सकता है उनका ब्रें जो हैना वह है ब्रें पैटर्स जो हैना है पर हुए है थोड़ा भी कुछ होगा है तो करते हैं तो पेशेंट ठीक हो सकता है मगर कुछ नहीं आप तो जादे ही सोचते है आप इसके बाद में मन को मत लगाते जाव मन को आप लगाएंगे तो जादा होता है आप शांत रहते ज़ाएसा लोग आजू-बाजू के छला करना जरूरी है फाईादा बील्कुल होता नहीं है उल्डा वो बीमारी जाजादा बढ़ते रहती है तो जल्दी डॉक्टर से सला करके उसका इलाज करना जरूरी है थैंक यू बेरी मच्छ इड़ते बेरी मेच्टर से अल्ड़sl